आज की यह वीडियो उन सभी छात्रों के लिए है जो 75 में से 60 नंबर लाना चाह रहे हैं। आपने सही सुना, जो भी छात्र 75 में से 60 नंबर लाना चाह रहे हैं उन्हीं के लिए यह वीडियो है, क्योंकि आज की यह वीडियो political science यानी राजनीति शास्त्र की महासंग्राम होने वाली है। जो भी हमारे भी फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनको कल परसों या फिर आने वाले दिनों में परीक्षा देनी है, 2023, 24, 25, 26 जब भी परीक्षा देने वाले उनके लिए महासंग्राम है। क्योंकि आज की इस वीडियो में जो मैं आपको क्वेश्चन बताने वाला हूं, नब्बे प्रतिशत प्रश्न यहीं से आएंगे। यदि पचहत्तर नंबर का आपका पेपर होता है तो साठ से पैंसठ नंबर के प्रश्न सिर्फ और सिर्फ इस मात्र एक वीडियो से आने वाले हैं। तो इस वीडियो को हम चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो मैंने क्वेश्चन आंसर दोनों शामिल किए हैं और आपके एग्जाम के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि उसी हिसाब से इस वीडियो में क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। पहले देख लीजिए ये वीडियो जो है ना, ध्यान से सुनेंगे। ये वीडियो किस छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है? बीए प्रथम वर्ष, सब्जेक्ट राजनीति है और सेमेस्टर आपका प्रथम है, ठीक है। और प्रश्न पत्र का नाम भी पढ़ लीजिए ताकि आपको ये कंफ्यूजन न रहे कि कौन सी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है। जहां पर परीक्षाएं राजनीति शास्त्र यानी political science की होने वाली है और प्रश्न पत्र यानी पेपर का नाम है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एवं भारत का संविधान, उन सभी भारत के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण वीडियो है। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन एंड आंसर पे। पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि ध्यान से सुनेंगे कि उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होने की योग्यताएं क्या होनी चाहिए। यानी यह क्वेश्चन कह रहा है कि यदि आपने हाई कोर्ट तो सुना होगा, सुप्रीम कोर्ट सुना है कि नहीं, ठीक है। हाई कोर्ट को हिंदी में ही बोलते हैं उच्च न्यायालय, ठीक है। तो हाई कोर्ट का जो जज होता है, अगर आपको मान लीजिए हाई कोर्ट का जज बनना है तो आपके अंदर क्या क्वालिटी, क्या योग्यताएं होनी चाहिए, ठीक है, तब आप उच्च न्यायालय का न्यायाधीश यानी कि जज बन पाएंगे, तो वो आपको बताना है। तो चलिए जानते हैं कि क्या क्या योग्यताएं होनी चाहिए एक उच्च न्यायालय के न्यायाधीश यानी कि जज के लिए, ठीक है। चलिए तो ध्यान से सुने, अनुच्छेद जो संविधान है उसके अनुच्छेद 217 में उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होने के लिए निम्न योग्यताएं होनी चाहिए। सबसे पहले तो वो भारत का नागरिक होना चाहिए, तभी वो बन सकता है न्यायाधीश यानी कि जज उच्च न्यायालय का। दूसरा है कि भारत के राज्य क्षेत्र में कम से कम 10 वर्षों तक न्यायिक पद पर रहा हो, ठीक है, या फिर अथवा किसी उच्च न्यायालय या एक से अधिक न्यायालयों में लगातार कम से कम 10 वर्षों तक अधिवक्ता रहा हो, मतलब कि वो क्या रहा हो, अधिवक्ता, मतलब जिसको आप लोग वकील एडवोकेट बोलते हैं, ठीक है, अधिवक्ता के रूप में वो कार्यरत रहा हो, ठीक है। और अगला जो कंडीशन है, अगली जो योग्यता होनी चाहिए, उसकी आयु बासठ वर्ष से कम हो, उसकी जो उम्र है वो बासठ वर्ष से कम हो, ठीक है। ये कुछ बेसिक योग्यताएं हैं जो उच्च न्यायालय का अगर आप बनना, मतलब कि उच्च न्यायालय में आप न्यायाधीश बनना चाह रहे हैं जज, तो ये आपके अंदर होना चाहिए, तब भी आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तब आप हो सकते हैं। तो ये बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ इस प्रश्न का जरूर तैयार करके जाइएगा। और आप सभी से नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े उससे पहले हम एक रिक्वेस्ट जरूर करेंगे कि यह वाकई में अगर आप जानना चाह रहे हैं कि परीक्षा में कौन-कौन से प्रश्न इस बार आने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए यार, क्योंकि बहुत ही मेहनत करके वीडियो बनाई गई। तो हम चाह रहे हैं कि यदि हमने मेहनत करके आप सभी के लिए वीडियो बनाई है तो आप वीडियो को पूरा देखें ताकि आप परीक्षा में अच्छे नंबर से सफल हों। ठीक है, अगला प्रश्न है कि विधानसभा और विधान परिषद में संबंध बताइए। बहुत ही हार्ड लेवल का, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। तो ये उत्तर है, आप पढ़ लीजिएगा पूरा डिटेल में, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, विधानसभा और विधान परिषद से जुड़ा कई बार प्रश्न आया भी है। तो ज़्यादा हम इस पर डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि वीडियो लंबी ना हो, इसलिए मैं आपको इंपॉर्टेंट सिलेक्ट करा दे रहा हूँ। इस प्रश्न को जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, इसका उत्तर भी है यहाँ पर। अगला प्रश्न है कि जो राज्यपाल होता है, ठीक है, उसकी शक्तियों के बारे में बताना है। हालांकि विवेकाधीन शक्तियां, तो आप ये विवेकाधीन हटा दीजिए ताकि आपको समझ में आए, यानी कि जो राज्यपाल के पावर होते हैं कुछ, वो बताना है, ठीक है। पूरी डिटेल में यहाँ पर बताया गया है कि संविधान के अनुच्छेद में क्या-क्या पावर है उसके पास, ये पूरी जानकारी पढ़ लीजिए। मेन पॉइंट हम आपको बता दे रहे हैं कि उसके क्या-क्या शक्तियाँ होती हैं, ठीक है। पहला है मुख्यमंत्री की नियुक्त करना, ठीक है। दूसरा है मंत्रिमंडल को भंग भी कर सकता है। विधानसभा का अधिवेशन बुलाना इसी के पावर होता है, ठीक है। विधानसभा में भंग करना इसके पास पावर है, यानी कि राज्यपाल के पास। राष्ट्रपति को राज्य की ताज़ा स्थिति से अवगत कराना, यानी कि कोई स्थिति है, कोई कंडीशन है तो राष्ट्रपति को जानकारी देना किसका काम है, आपके राज्यपाल का, ठीक है। और मुख्यमंत्री के विरुद्ध मुकदमा चलाने की अनुमति देना, ठीक है, ये भी राज्यपाल का पावर है, शक्ति है, ठीक है। और अगला विधानसभा अध्यक्ष को संदेश एवं निर्देश भेजना, ये भी पावर है, शक्ति है राज्यपाल की, ठीक है। और लास्ट जो पावर है, शक्ति है, वो विधानसभा की कार्यवाही के लिए पर, ठीक है, पर्यवेक्षक नियुक्त करना, ये हैं कुछ पावर, ठीक है, राज्यपाल के, जो कि महत्वपूर्ण है एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न कह रहा है कि मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्व में अंतर बताइए। बहुत ही हाई लेवल का, बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है। तो पहला अंतर ध्यान से सुनेंगे कि नीति निर्देशक तत्व न्याय योग्य नहीं, जबकि देखिए नीति निर्देशक जो तत्व होते हैं, ठीक है, वो न्याय योग्य नहीं है, ठीक है, जबकि जो मौलिक अधिकार हैं वो न्याय योग्य हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। दूसरा है मूल अधिकार नकारात्मक है, जबकि नीति निर्देशक तत्व सकारात्मक है, यानी कि जो मूल अधिकार हैं वो नकारात्मक है और जो नीति निर्देशक तत्व हैं वो सकारात्मक यानी कि सही हैं, ठीक है, ट्रू हैं, और ये फॉल्स है एक तरीके से, ठीक है। अगला है कि मूल अधिकार का आधार, जो मूल अधिकार होते हैं या फिर मौलिक अधिकार हैं, उनका आधार राजनीतिक समानता है, जबकि जो नीति निर्देशक तत्व हैं, ठीक है, इनका जो आधार है वो सामाजिक और धार्मिक समानता है, ठीक है। मौलिक अधिकार, राजनीतिक समानता और नीति निर्देशक तत्व का समाज, यानी कि जो आप जिस भी एरिया में जहाँ पर समाज, जिस समाज में रहते हैं, और धर्म, ये समानता का काम है नीति निर्देशक तत्व का, ठीक है। ये प्रमुख अंतर है, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान के मूल ढांचे में सामान्यतः कौन से विषय आते हैं, ठीक है। तो इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन प्रश्न का उत्तर प्रस्तुत है, आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। और अगला प्रश्न जो है बहुत ही हार्ड लेवल का है कि राज्यसभा और लोकसभा से जुड़े क्वेश्चन आएंगे तय हैं, तो लोकसभा राज्यसभा को लोकसभा की तुलना में क्या विशेष अधिकार प्राप्त हैं, ध्यान से सुनेंगे। राज्यसभा को लोकसभा की तुलना में क्या विशेष माने मतलब कि कुछ अलग अधिकार प्राप्त हैं, तो राज्यसभा को कुछ ऐसे अधिकार प्राप्त हैं जो लोकसभा को नहीं प्राप्त हैं। पहला है अनुच्छेद दो सौ उनचास के अनुसार अनुसार राज्यसभा अपने विशेष बहुमत से राज्य सूची का कोई विषय महत्वपूर्ण घोषित कर सकती है, ठीक है। और दूसरा है उपराष्ट्रपति पर महाअभियोगी लगाने का अधिकार राज्यसभा को है। तीन नंबर है अनुच्छेद 312 के अनुसार राज्यसभा अपने दो तिहाई बहुमत से किसी नई अखिल भारतीय सेवा का सृजन कर सकती है, ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख अधिकार हैं, ठीक है, राज्यसभा के, जो कि आपके समक्ष प्रस्तुत हैं। काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है तो ध्यान से तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया क्या संसद संविधान की उद्देशिका में संशोधन कर सकती है? ये भी क्वेश्चन कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो ध्यान से इसका उत्तर सुने, ठीक है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मामले में न्यायालय ने यह निर्णय दिया कि संसद द्वारा संविधान के अनुच्छेद जो है, संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अधीन उद्देशिका में संशोधन किया जा सकता है, लेकिन उद्देशिका का जो भाग संविधान के मूल ढांचे के अधीन आता है उसका संशोधन संसद द्वारा नहीं किया जा सकता। संसद द्वारा संविधान की उद्देशिका में संशोधन करके कुछ शब्दों को जोड़ा गया है। बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा संविधान की उद्देशिका में समाजवादी पंथ, निरपेक्ष तथा अखंडता शब्दों को जोड़ा गया है। यह संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में श्रीमती इंदिरा गांधी की सरकार में किया गया था। अगर साफ शब्दों में बोले तो संसद संविधान की उद्देशिका में जो संशोधन है वो किया जा सकता है, लेकिन कुछ उसके लिए कंडीशन है, वहीं तक किया जा सकता है, जो कि कंडीशन मैंने आपको बताया, लेकिन पॉसिबल है। अगला बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है जो कि हमेशा आता ही आता है। ये क्वेश्चन लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय सभी में पूछा जाता ही जाता है। धर्मनिरपेक्ष राज्य किसे कहते हैं? क्या भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इस पर ज़रूर फोकस करेंगे क्योंकि ये आता ही आता है। इसका उत्तर लिखेंगे कि जिस राज्य का अपना कोई धर्म ना हो, मान लीजिए कोई राज्य है आपका, मान लीजिए उत्तर प्रदेश है, ठीक है, तो उत्तर प्रदेश में कोई धर्म ना हो, ठीक है, उसके लिए सभी धर्म समान हो, मतलब एक नहीं कि हिंदू को लेकर या मुस्लिम को लेकर, सिख को लेकर, ईसाई को लेकर कोई एक विशेष धर्म ना हो, ठीक है, वो सभी धर्म उसके लिए समान हो, जो भी राज्य हो या फिर राज्य की सरकार हो, उसके लिए सभी धर्म समान हो। किसी भी धर्म के साथ कोई भेदभाव ना किया जाए कि ये धर्म का है तो इसको ज़्यादा सुविधा मिले, इस धर्म का ये व्यक्ति है तो इसको कम सुविधा मिले, ठीक है। तो ये सब नहीं होना चाहिए, ठीक है, ठीक है, कोई भेदभाव ना किया जाए। तो इसी प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, धर्मनिरपेक्ष राज्य कहते हैं। इसी प्रोसेस को हम धर्मनिरपेक्ष राज्य कहते हैं। ओके, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है क्योंकि भारत सरकार का कोई धर्म नहीं है। यहाँ सभी धर्मों का समान आदर दिया जाता है और धर्म के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाता है। ये नहीं कि भाई वो गरीब है या फिर दूसरे धर्म का है तो उसको ये सुविधा ना मिले या फिर वो यहाँ नहीं बैठ सकता या फिर यहाँ नहीं जा सकता, ठीक है। तो जो भारत है वो धर्म निरपेक्ष राज्य है, ठीक है, जहाँ पर कोई न भेद है ना कोई भाव है, ठीक है। सरकार जो है वो सभी धर्म के लोगों को एक समान देखती है, किसी में भेदभाव नहीं देखती है, ठीक है। तो इस प्रकार आप अच्छे से बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन का उत्तर लिख सकते हैं और आप अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण, ये भी कई बार परीक्षा में आया ही भी है कि भारतीय संविधान के एकात्मक लक्षण, ठीक है। तो पहला लक्षण है शक्तियों का विभाजन केंद्र में पक्ष, दूसरा है एकहरी नागरिकता, तीसरा है संसद द्वारा राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन। ये कुछ एकात्मक लक्षण हैं भारतीय संविधान के, ठीक है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के। ओके, चार नंबर है कि संविधान संकट काल में एकात्मक, मतलब कि संकट काल है तो वो एकात्मक मतलब एक, एक साथ हो जाएंगे, ठीक है। राज्यसभा को अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत विशेष अधिकार हैं, ठीक है, एकात्मक लक्षण में भारतीय संविधान के, ठीक है। राज्यपालों की नियुक्त राष्ट्रपति द्वारा होती है, ये भी एक लक्षण है। राज्यों के केंद्र, ठीक है, राज्यों के केंद्र पर निर्भरता, यानी कि जो राज्य होते हैं ना वो केंद्र पर निर्भर होते हैं, क्योंकि उनको जो मेन एक तरीके से कह सकते हैं कि जो पावर तो राज्य सरकार के पास भी रहती है, लेकिन जो कंट्रोलिंग एक तरीके से कह, कह सकते हैं थोड़ी बहुत वो केंद्र के पास होती है, और केंद्र ही सभी जो रुपये पैसे या फिर किसी भी चीज़ हो, हर चीज़ में, चाहे वो रेलवे का हो, चाहे बैंकिंग का सेक्टर हो, या फिर कोई हाँ ठीक है, इलेक्ट्रिक का मतलब कि क्षेत्र हो, यानी कि जितने भी सरकारी योजनाएं हैं या फिर सरकारी चीज़ें हैं, ठीक है, आ, उसमें जो राज्य है वो केंद्र पर एक तरीके से उस पर पावर लेता है या फिर उस पर निर्भर है थोड़ा बहुत, ठीक है। हालांकि बहुत पावर जो है वो राज्य के पास भी है, वो कर सकता है, उसमें ज़रूरत नहीं होती है केंद्र की, ठीक है। इसके बारे में डिटेल में मैंने किसी वीडियो में बताया है और आप पढ़ भी सकते हैं। और अगला है कि मेन पॉइंट पढ़ लेंगे, संघ शासित प्रदेशों पर संघ का पूर्ण नियंत्रण। बस आप जितने देखिए, अगर ये प्रश्न आएगा भारतीय संविधान के एकात्मक लक्षण, तो आप मुश्किल से पाँच या छः लिख देंगे, बस आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। हालांकि यहाँ पर दस दिए गए लक्षण।
अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार रिपीटेड ये भी है कि संविधान की प्रस्तावना में क्या कहा गया। तो भैया की ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। जो भारतीय संविधान है इसमें प्रस्तावना में क्या कहा गया था जानिए। भारतीय संविधान की एक प्रस्तावना है जिसमें कहा गया है कि भारत एक लोकतंत्र, गणतंत्र, संप्रभु, समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्ष राज्य है। समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्षता को 1976 में बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। अर्थात भारत में जनता द्वारा चुनी गई सरकार होगी, राष्ट्रपति एक निश्चित अवधि के लिए होगा, आंतरिक एवं बाह्य मामलों में भारत स्वतंत्र होगा, सभी के साथ समान व्यवहार एवं धार्मिक स्वतंत्रता होगी। तो हालाँकि इसमें ज़्यादा मुझे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं, आप लोग इतने स्मार्ट है, समझ गए होंगे कि मतलब जो अपना भारत देश है इसमें जो संविधान लिखा गया है, ठीक है, उसी की प्रस्तावना के बारे में बताया गया कि भारत अ, मतलब कि जो संविधान की प्रस्तावना में है उसमें यही कहा गया कि जो भारत देश है, ठीक, वो पूरी तरह स्वतंत्र है, उसमें लोग भी हैं, स्वतंत्र हैं, गणतंत्र है, समाजवादी हैं, धर्मनिरपेक्ष है, ठीक है, पूरा भारत, ठीक है, किसी भी धर्म का विरोध नहीं है, सबके लिए सब बराबर है और कोई कहीं भी जा सकता है और कुछ भी लीगली कर सकता है, ठीक है, वो पूरी तरह स्वतंत्र है। और जो मतलब कि सरकार होती है उसका जो चुनाव है वो पब्लिक यानी आम जनता के द्वारा किया जाता है और हर राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री जो जितने भी पद हैं इन सभी के लिए एक अवधि निर्धारित की गई कि ये इतने साल के लिए ही ये रहेंगे, ठीक है, ये अपने पद पर, ठीक है। उसके बाद इनका दोबारा इलेक्शन होगा तो दोबारा अगर सीट चेंज होगी तो होगी, नहीं तो फिर यही बन जाएँगे। कुल मिला के एक तरीके से इसमें जनता के द्वारा चुनी गई सरकार होगी, ठीक है। और इसमें सब एक लिमिट के मतलब एक लिमिट, अ, टाइम के लिए ही, अ, पद दिए जाते हैं, चाहे वो राष्ट्रपति का हो, चाहे प्रधानमंत्री का हो, चाहे मुख्यमंत्री, चाहे राज्यपाल का, चाहे जो भी हो, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन कि भैया कि जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर होते हैं उनके शक्तिशाली होने के कारण बताइए। तो पहला है प्रधानमंत्री का व्यक्तित्व, दूसरा है लोकसभा में उसके दल की स्थिति, और तीसरा है दल एवं अपने गठबंधन में उसकी स्थिति, तत्कालीन परिस्थितियाँ। ये हैं प्रधानमंत्री के शक्तिशाली होने के कुछ कारण। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ये शक्तिशाली होने के कारण। अब हम जानेंगे प्रधानमंत्री के पास कौन, भारत के जो प्रधानमंत्री होता है उसके पास क्या-क्या पावर है, शक्तियाँ हैं, ठीक है। तो पहला है उसकी शक्ति ये है कि वो मंत्रिपरिषद का निर्माण कर देता है, मतलब करना होता है। दूसरा है कि मंत्रियों के विभागों का वितरण एवं परिवर्तन, मतलब कि कौन रसद विभाग संभालेगा, कौन बिजली विभाग संभालेगा, कौन रेलवे विभाग संभालेगा, कौन बैंकिंग विभाग संभाले संभालेगा, कौन सड़क परिवहन विभाग संभालेगा, ठीक है, कौन मतलब कि जो अ, ये मतलब जो बोलते हैं नहीं कि क्या बोलते हैं, इसे ध्यान नहीं आ रहा, रे, रेलवे हो गया, ठीक है, और जो मान लीजिए कि आप लोग बोलते हैं एयरपोर्ट हो गया, मतलब कि हर चीज़ के लिए अलग-अलग जितने भी विभाग हैं उन सभी के लिए अलग-अलग उनका वितरण किया जाता है कि कौन सा मंत्री किस पद पे कितने समय के लिए जाएगा और कब किसको परिवर्तन करना है वो भी कर देता है, ठीक है। तो ये होता है मंत्रियों के विभागों का वितरण, यही करते हैं, ठीक है, और उनका परिवर्तन भी कर सकते हैं। अगला कि मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता भी यही करते हैं और राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के मध्य संपर्क की कड़ी होती है। अधिवेशन बुलाने, सत्रावसान करने की सिफारिश राष्ट्रपति से करना, लोकसभा भंग करने की सिफारिश करना, ये पावर है, ठीक है। मंत्रिपरिषद की बैठक बुलाना, ये कुछ प्रमुख पावर हैं एक प्रधानमंत्री की, जो कि बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है। पिछले सालों में कई बार रिपीटेड क्वेश्चन, मतलब जब जब मैंने देखा है प्रश्न आया ही आया है, तो ध्यान से इसका उत्तर तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के कारण बताइए, ठीक है। तो चलिए पहले समझते हैं इसके कारण, उसके बाद और भी जानकारी जाती है आपको। पहला है कि भैया भारत छोड़ो आंदोलन जो चलाया गया था कि भैया जो हमारे देश में बहुत सारे जो ब्रिटिश सरकार थी या फिर ब्रिटिश लोग थे, इंग्लैंड के लोग थे, अंग्रेज़ लोग थे, ठीक है, मुग़ल लोग, मतलब कुल मिला के एक तरीके से जो अंग्रेज़ लोग थे वो पूरी तरह भारत को कब्जा कर रखे थे और पूरा जो अपना है वो हक जमाए हुए थे, अपनी सरकार चलाते थे, ठीक है। तो कुछ देश के क्रांतिकारियों के द्वारा, कुछ जो हमारे साहसी देशभक्त हैं उनके द्वारा ये पूरा का पूरा आंदोलन चलाया गया, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन आप सभी को मालूम है किसके द्वारा चलाया गया। तो भारत छोड़ो आंदोलन किस वजह से भैया ज़रूरत पड़ी इसको चलाने की? पहला है कि एक क्रिप्स मिशन की असफलता हो गई, इस वजह से चलाया गया। दूसरा है जापानी आक्रमण का भय बहुत हुआ, इसलिए ये आक्रमण चलाया, आंदोलन किया गया। तीसरा ब्रिटिश राज्य व्यवस्था में भारतीयों का अविश्वास, ठीक है, यानी कि जो ब्रिटिश राज्य व्यवस्था थी उसमें भारतीयों के साथ मतलब भारतीयों का अविश्वास किया, मतलब विश्वास नहीं करते थे, ठीक है। और अगला है कि बर्मा में भारतीयों के प्रति अमानवीय व्यवहार करना, मतलब जैसे चाहे वैसे व्यवहार करते थे अंग्रेज लोग, जब चाहे जब उनको कब्जा कर लेते, जब चाहे मारे, जब चाहे उनको पैसे दें, सैलरी दें, काम करा के या फिर न दें, मतलब पूरा उनका शासन चलता था एक तरीके से। पूर्वी बंगाल में आतंक का साया था, वस्तुओं और सेवाओं को बढ़ते मूल्य, मतलब कि हर चीज़ में ए, जैसे इस समय इतनी महँगाई हो गई है, ठीक है, उस समय भी हर वस्तु हर सेवाओं के लिए बहुत ज़्यादा पैसे की डिमांड की जाती थी, क्योंकि भाई जो वस्तुएँ थी वो उन पे कब्जा अंग्रेज़ों का था, ठीक है, तो वो उसके लिए अधिक चार्ज करते थे, अधिक रुपए लेते थे कोई सामान लेने पे या फिर कोई सेवा देने पे। तो इस वजह से भारत छोड़ो आंदोलन चलाया गया था, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण है। अगला एक उदारवादी नेता अंग्रेजों के हितैषी को माना जाता है, इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप चाहे पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं।
अगला भैया प्रश्न है कि भारतीय नागरिकों को प्राप्त स्वतंत्रताएँ बताइए, ठीक है। तो भाई आप पढ़ लेंगे, कोई इतना महत्वपूर्ण नहीं, लेकिन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भैया भारतीय मंत्रिपरिषद की पांच विशेषताएं। तो पहली विशेषता सामूहिक उत्तरदायित्व, तो दूसरा प्रधानमंत्री की सर्वोच्चता, तीसरा है एक दलीय एवं समन्वित सरकारों का निर्माण, और चौथा है विभिन्न राज्यों, क्षेत्रों एवं वर्गों का प्रतिनिधित्व, और पांचवा है उप प्रधानमंत्री की व्यवस्था। ये है भारतीय मंत्रिपरिषद की पांच मुख्य फीचर्स, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं फीचर्स, विशेषताएं या फिर प्रवृत्तियां। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो जो मैं प्रश्न बता रहा हूं ये आप सभी के अति लघु उत्तर में भी आ सकते हैं, लघु उत्तर में भी आ सकते हैं, दीर्घ उत्तर में भी आ सकते हैं। इसलिए जिस भी प्रश्न का उत्तर तैयार करेंगे डिटेल में करेंगे। यहाँ पर सिर्फ हम आपको बेसिक नॉलेज दे रहे हैं ताकि आप आगे मतलब जितना हम बता रहे हैं इतना भी लिख देंगे तब भी आपको नंबर मिल जाएंगे। बस इसमें थोड़ा आपको दो चार छः दस बीस लाइन ऐड कर देना है जिस हिसाब से प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। अति में पूछा जाएगा तो कम है, लघु में जाएगा तो ज़्यादा लिखना पड़ेगा, दीर्घ में जाएगा तो और, और आपको डिटेल में लिखना पड़ेगा, ठीक है। अगला प्रश्न बहुत ही हार्ड लेवल का है कि भैया लोकसभा का गठन कैसे होता है, इसके बारे में बताइए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो लोकसभा संसद का लोकप्रिय एवं निम्न सदन है। अनुच्छेद इक्यासी के अनुसार लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या पाँच सौ बावन हो सकती है, जिसमें 530 सदस्य राज्यों से, 20 सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से होंगे और दो सदस्यों को राष्ट्रपति एंग्लो इंडियन समुदाय से मनोनीत करेगा। लेकिन वर्तमान समय में लोकसभा की सदस्य संख्या पाँच सौ पैंतालीस है, जिसमें पाँच सौ तैंतालीस जनता द्वारा निर्वाचित होती है और दो सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत हैं। पाँच सौ तैंतालीस निर्वाचित सदस्यों में पाँच सौ तीस सदस्यों या फिर सदस्य राज्यों द्वारा और तेरह सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों की जनता के द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। तब होता है लोकसभा का गठन। आप धीरे धीरे मतलब एक एक पॉइंट पढ़ेंगे तो आपको अच्छे समझ में आएगा। इसमें कोई एक्सप्लेन करने की मुझे ज़्यादा आवश्यकता नहीं, आप लोग एक एक लाइन आराम से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी पूरी बात। महत्वपूर्ण एग्जाम के लिए क्वेश्चन है। अगला भैया प्रश्न है कि मंत्रिपरिषद के निर्माण में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो इन ये पढ़ लेंगे, काफ़ी जो बातें हैं ध्यान रखनी चाहिए। कभी कदार आता है, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। निर्वाचन आयोग, निर्वाचन आयोग से जुड़ा हमेशा एक दो प्रश्न परीक्षा में आते ही आते हैं गारंटी के साथ, और इस बार भी एक दो प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे, संविधान अनुच्छेद तीन सौ बयालीस सॉरी तीन सौ चौबीस में एक निर्वाचन आयोग की व्यवस्था की गई है। ध्यान से सुनेंगे, संविधान के अनुच्छेद 324 में एक निर्वाचन आयोग की व्यवस्था की गई है जिसका कार्य निर्वाचन संबंधी होता है। इसमें एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा दो अन्य आयुक्त होते हैं। सभी विषयों पर निर्णय बहुमत से लिया जाता है। निर्वाचन आयोग द्वारा निम्न कार्य किए जाते हैं। तो ध्यान से सुनिए कौन-कौन से निर्वाचन आयोग के द्वारा कार्य किए जाते हैं, जो कि एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। पहला, निर्वाचन क्षेत्रों का निर्धारण करना, मतलब जहाँ पर इलेक्शन होने वाला है, ठीक है। दूसरा है मतदाता सूची तैयार करना, मतलब कि जो आ, अपने देश की पॉपुलेशन है, ठीक है, जिसको आप लोग जनगणना बोलते हैं, तो जनगणना के माध्यम से मतदाता सूची तैयार की जाती है कि कौन-कौन एलिजिबल हो गए हैं, कौन-कौन योग्य हो गए हैं वोट डालने के लिए, मत डालने के लिए, तो उनकी सूची तैयार करना किसका काम है, किसका काम है, इन्हीं का काम है, ठीक है, निर्वाचन आयोग का। अगला है राजनीतिक दलों को मान्यता देना, ठीक है, ये सब इनके कार्य हैं। अगला है राजनीतिक दलों को चुनाव चिन्ह आवंटित करना, मतलब कि कौन से दल का कौन सा निशान रहेगा, ठीक है, और दलों की मान्यता समाप्त करना, राजनीतिक दलों के चुनाव चिन्ह को जब्त करना, ठीक है, दलों के लिए आचार संहिता लागू करना। देखिए नहीं, इलेक्शन से पहले 45 दिन पहले आचार संहिता लागू हो जाती और इस 45 और एक महीने के बीच, दो महीने के 45 दिन का होता है, ठीक है, इस बीच कोई भी सरकारी कार्य नहीं किए जाते हैं। सब लोग जितने भी डिपार्टमेंट के अधिकारी होते हैं सब मतलब कि निर्वाचन आयोग में अपनी मदद, मतलब कि मदद करते हैं और उसी में लगे रहते हैं, ठीक है। और अगला है कि चुनाव, चुनाव प्रसार के लिए नियम बनाना कि भैया समय पे ही चुनाव का प्रसार कर पाए, ये नहीं कि एक दिन पहले तक करते रहें और ज़बरदस्ती रुपये पैसे देकर अपना सिस्टम बनाते रहें, तो उसके भी कुछ नियम होते हैं प्रचार प्रसार के, वो भी इसका कार्य है बनाना। किसी दल के विभाजन पर निर्णय देना भी इसी का कार्य है। तो इस प्रकार लिखेंगे निर्वाचन आयोग के बारे में। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पिछले साल कई बार रिपीटेड है, मतलब कि कई बार आया है, 2-3 सालों से लगातार, मतलब पहले भी आ रहा है और इस बार भी आएगा। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की उत्पत्ति पढ़ लेंगे, कोई इतना महत्वपूर्ण नहीं लेकिन पढ़ लेंगे, जरूरी है। असहयोग आंदोलन ये भी कभी कदार आता है, मैंने ज़्यादातर देखा है कि आया ही आया है, ठीक है, और एक बार दो बार नहीं आया तो इसका मतलब ये है कि हमेशा नहीं आएगा, लेकिन इस बार एक्सपेक्टेशन है कि आएगा क्वेश्चन, ठीक है। असहयोग आंदोलन सन 1919 में तीन ऐसी घटनाएँ घटित हुई जिसमें महात्मा गांधी को आंदोलन प्रारंभ करने के लिए विवश कर दिया गया। ये घटनाएँ हैं, पहला है जलियांवाला बाग हत्याकांड, दूसरा है रोलट एक्ट और तीसरा है खिलाफत आंदोलन। ये जो है ये महात्मा गांधी के द्वारा ये आंदोलन चलाए गए थे। इन्हीं घटनाओं के कारण मजबूर होकर गांधी जी ने कहा कि हम अंग्रेज हुकूमत को सहयोग नहीं करेंगे, अर्थात असहयोग को नीति अपनाएंगे। दिसंबर 1920 के नागपुर अधिवेशन में असहयोग आंदोलन चलाने का प्रस्ताव पारित हुआ कि अंग्रेजों का सहयोग नहीं किया जाएगा। यह आंदोलन काफ़ी सफल रहा, लेकिन जब आंदोलन अपने चरम सीमा पर था तभी चौरी चौरा कांड हो गया। आंदोलन के हिंसात्मक होने के कारण गांधी जी द्वारा इसे स्थगित का निर्णय लिया गया। महात्मा गांधी शांति के पुजारी थे, वे आंदोलन को अहिंसा के रूप में देखना चाहते थे, ठीक है, न कि हिंसा के रूप में। तो ये है असहयोग आंदोलन में तीन घटनाएं जो हुई, जो पहला जलियांवाला हत्याकांड और दूसरा रोलर और तीसरा खिलाफत आंदोलन, ठीक है। तो ये आप तैयार कर लेंगे, बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का है कि भैया संविधान सभा का गठन कैसे होता है, ये भी महत्वपूर्ण, इसको भी पढ़ लेंगे। ज़्यादा टाइम हमारे पास है नहीं और आपके पास भी ज़्यादा समय नहीं होगा। देखिए आप लोग वीडियो को पूरा देखते नहीं, इसलिए मेरा भी मन टूट ही जाता है कहीं तक, फिर भी लेकिन हम आपको एंड तक बताते रहते कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण है, कौन-कौन से आएँगे। ये भी कई बार परीक्षा में आएगा तो इसको भी तैयार कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश होने की योग्यता। अभी आपने ऊपर देखा था कि जो उच्च न्यायालय होता है उसमें जो जज होता है उसके उस पद के लिए आपको क्या-क्या योग्यताएँ होनी चाहिए तब आप बाँध सकते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन है कि सर्वोच्च न्यायालय जिसको बोलते हैं सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, तो उसके लिए जो जज बनेगा न्यायाधीश उसके लिए क्या-क्या योग्यताएँ होनी चाहिए। तो पहला वो भारत का नागरिक होना चाहिए और दूसरा है वह किसी या कई उच्च न्यायालय में कम से कम पाँच वर्षों तक न्यायाधीश रहा हो या फिर एक या कई उच्च न्यायालयों में दस वर्षों तक अधिवक्ता मतलब कि वकील रहा हो और उसकी आयु जो है वो पैंसठ वर्ष से कम हो। और अगला है चार नंबर जो योग्यता होनी चाहिए, राष्ट्रपति की दृष्टि में कानून का ज्ञाता हो, ठीक है। ये कुछ योग्यताएँ हैं चार जो कि होनी होनी चाहिए सर्वोच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश यानी कि जज होता है उसकी, तभी आप बन सकते हैं, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय की कुछ पावर शक्तियाँ जान लीजिए, महत्वपूर्ण प्रश्न ये। पहला है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्र का अधिकार, ठीक है, ठीक है, परामर्शदात्री क्षेत्र का क्षेत्राधिकार, ठीक है, अधीनस्थ न्यायालयों पर नियंत्रण, ये कुछ हैं प्रमुख शक्तियाँ जो कि आप पढ़ लेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। और अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भारतीय राष्ट्रपति किन परिस्थितियों में सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेता है। कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं इस प्रश्न को। अगला प्रश्न है भैया कि भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताएँ पढ़ लेंगे, ये भी तो महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताएँ, पहला है कि लिखित एवं निर्मित संविधान है, ये विशेषता है। संघात्मक शासन है, संसदात्मक शासन है, विश्व का सबसे व्यापक और सबसे बड़ा संविधान है एक तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है, और लोकतांत्रिक संविधान है। और न्यायपालिका की स्वतंत्रता ये है प्रमुख विशेषता। मौलिक अधिकार एवं नीति निर्देशक तत्व की व्यवस्था की गई है, धर्मनिरपेक्ष राज्य है, ठीक है। ये कुछ भारतीय संविधान जो लिखा गया उसमें ये कुछ विशेषताएँ, इन बातों को ध्यान में रखकर जो है संविधान वो लिखा गया है, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक अधिकार हमेशा आता है, तो इस बार भी आएगा। तो पहला अधिकार जो है, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे। भारतीय संविधान भाग तीन में अनुच्छेद चौदह से पैंतीस तक नागरिकों को छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं। पहला समानता के अधिकार, मतलब कि वो समान व्यवहार करे, ठीक है। स्वतंत्रता अधिकार, कुछ भी करे मतलब लीगली। शोषण के विरुद्ध अधिकार, मतलब कोई शोषण ना करे। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, सांस्कृतिक एवं शिक्षा संबंधी अधिकार, मतलब वो चाहे जहाँ जाके शिक्षा ग्रहण कर सकता है, वो अपने कल्चर को फॉलो करके, ठीक है। और संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये हैं कुछ भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक अधिकार जो कि आपको याद रखना है। छह मौलिक अधिकार हैं, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे।
नीति निर्देशक तत्व और मौलिक अधिकार में अंतर ऊपर मैंने बता ही रखा, आप सभी ने देखा भी है। भारतीय संघात्मक व्यवस्था के प्रमुख लक्षण, जो कुछ प्रमुख लक्षण है पढ़ लेंगे, बहुत महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न है, ओके। और क्रिप्स मिशन भारत क्यों आया, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता। नेक्स्ट भी क्वेश्चन कभी कदार आता है, हमेशा नहीं आता, इग्नोर कर सकते हैं। चौरी चौरा कांड बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन, इसको जरूर तैयार करके जाइएगा। चौरी चौरा कांड काफ़ी बार प्रश्न आ चुका है, इस बार भी आएगा। इसका उत्तर लिखेंगे गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन शांतिपूर्वक, गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन शांतिपूर्वक चलाने का निश्चय किया गया। गांधी जी ने अंग्रेजों को हर अंग्रेजों को कर न देने के लिए एक आंदोलन चलाने चलाने के लिए ब्रिटिश सरकार को एक सप्ताह का समय दिया। समय पूरा होने के पूर्व ही 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर जिले में चौरी चौरा नामक स्थान पर कांग्रेस द्वारा एक जुलूस निकाला जा रहा था। पुलिस ने जुलूस रोकने का प्रयास किया, जिससे जनता और पुलिस में मुठभेड़ हो गई। पुलिस भागकर थाने में छिप गई। उसके बाद उत्तेजित भीड़ ने थाने को घेर कर उसमें आग लगा दी। इसमें थाने के सभी लोग जलकर राख हो गए। इसके बाद 11 फरवरी 1922 को अंग्रेज सॉरी ग्यारह फरवरी 1922 को कांग्रेस कार्य समिति ने आंदोलन के हिंसक हो जाने के कारण स्थगित करने का निर्णय लिया। ठीक है, तो इस प्रकार चौरी चौरा कांड हुआ था। पूना का समझौता, ये भी हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, भारतीय भारत में उग्रवादी आंदोलन, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफ़ी बार आ चुका है। और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में नरम दल कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते, इग्नोर भी कर सकते बेशक। ठीक है, और स्वतंत्र भारत छोड़ो आंदोलन का महत्व ये महत्वपूर्ण है, ये कई बार आया है। ठीक है, प्रश्न आपकी परीक्षा में। तो ये रहे करीब करीब 50 से भी ज़्यादा क्वेश्चन एंड उसके आंसर। मैं गारंटी देता हूँ ये सारे प्रश्न और इन सभी का उत्तर पढ़ के जाएंगे तो आपको परीक्षा में कोई भी माइक लाल फेल नहीं कर सकता, क्योंकि लगभग प्रश्न इसी वीडियो से आपकी परीक्षा में आएंगे, 100% श्योर है। और ये पूरी की पूरी जो पीडीएफ है ये हम आपको व्हाट्सएप पे और Telegram दोनों पे देने वाले हैं, लेकिन इसके लिए कंडीशन है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group का लिंक है, उस पर ज्वाइन होकर जो भी छात्र में मैसेज करेंगे उन्हीं को ये पीडीएफ मिलेगी। इस बात को आप सभी ध्यान रखेंगे। बाकी आज की इस वीडियो में बस इतना ही, कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।